हेलो एवरीवन मैं हूँ आभा और आज मैं आपको बताने जा रही हूँ इस साल इंटरनेट पे वाइरल हुई डालगोना काफी और वो भी बिना विसकर की हेल्प के लेकिन अगर आप मेरे इंस्ट्रक्शन को ध्यान से देखेंगे तो आप भी 5-6 मिनट में इस काफी को लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज इसे कर लें तो चलिए आएए देखते हैं यह कैसे बनता है इसमें सबसे पहले मैंने एक पैन लिया है इस पैन को आप इंडक्शन या गैस पर रख दीजिए और उसमें आधा कप पानी गरम कर लीजे अब इस गरम पान इसमें कॉफी डाल दी है उस दो ग्लास के लिए मेरे ख्याल से इतनी कॉफी तो ठीक रहेगी बस अब हम क्या करेंगे कि इस गरम पानी को हम थोड़ा थोड़ा जैसे आप स्क्रीन पर देख रहे हैं मेरा चमज भी छोटा है और उससे भी मैंने आधा चमज लिया है और डा यहाल में डाल कर देखेगा फेटी रही है और भी में पानी जाता जाता है कॉफी में जो हम फेटती हूँ जब हमारा हाथ थोड़ा सा तायप चलने लगे काफी एक जैसे में फेटती जा रही हूं यह पानीकुल कौफी में गण होता चला जा रहा है कि लिगत सकते हैं ic मुझे जब भी मुझे लग रहा है कि मेरा हां थोड़ा सा थाल चलने लगा कौफी थोड़ी सी हार्ड हो गई फिर थोड़ा सा थोड़ा सा पानी डाल डालके इसे आपको यूही फेटना है अगर मान लीजे कौफी में इस पूरी कौफी को फेटने में लगभख चार चमच मैंने पानी डाला है और आपने अगर दो चमच भी इखटा डाल दिया पहले ही तो आपकी कौफी कभी नहीं फिटेगी चाहे वो उसमें तीन कौफी डालनी है इसका सिर्फ यही एक तरीका है और यही एक ट्रिक है जैसा कि आप स्क्रीन पर देख रहे हैं मैं लगभख चार से पांच बूंधी पानी डाल ली हो और मेरी काफी कितनी फलफी होती चली जा रही है मेरी इस कौफी को फेटने में बहुत ज़्यादा वक् करिएगा क्योंकि तब यह कौफी बिल्कुल भी नहीं बन पाएगी कभी कभी क्या होता है हॉट कौफी बनाते हैं लोग तो उसी गरम दूद को उसमें डाल के फुटने के कोसिस करते हैं और वह कभी नहीं फिटती है इस कौफी को पूरा फिटने में मेरा लगभख साथ से 8 मिनट लगे हैं और मेरी कौफी देखिए फिटकर बिल्कुल तयार है अब मैं आपको इसे सर्व करके दिखा देती हूं मैंने एक ग्लास ली है उसमें 4 आइस क्यूस डाले हैं और फ्रिच का ठंडा दूद मैंने डाला ग्लास को हम थोड़ा सा खाली ही रखेंगे अब मैं इसी जिस ग्लास में मैंने कौफी को फेटा था उसी ग्लास से ही इसमें डाल देती हूं इजी रहेगा मेरे लिए यह मैंने डाल दिया अब फ्रेंड्स यह मेरी डाल गोना काफी सिर्फ सात मिनट में रेडी हुई है अगर आपको मेरा यह वीडियो पसंद आए तो प्लीज मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करें इस समय आपके स्क्रीन पे सब्सक्राइब बटन दिख रहा है उसे प्रेस करें थैंक यू